मैंने जनाब स्वेव सहाथ अडूकेट का नाम लिया, मैं यह कह सकता हूँ, यहादाद हिंदुस्तान में जब समिधान का मजाखुरा या रहा था, वकीर होता है, कि जब तक कि मुलिजिम को मुजिरिम ना बना या रालत ना करते, तब तक किसी को उसको मुजिरिम कहने का हत राजिक नहीं है, लगनों का बंकान होता है, बनालश का बंकान होता है, जोरखणफूर का बंकान होता है, और मासुम मुझमान बित्तो rashरों को इस तरह से उसमें मुलुषकेबिया जाता है, उसमें कोई वकील नहीं हो ज़ दाता, लो इस्तिक्बार करना चाहता हूं से अच्छाब आपको देखें रच्छाब आपको गुदारिश करूँगा इस आज़ी ने किसी कफलो फोर्ड में इस लिया मार खाई इस उमुर में कि होने हत परस्थी का काम करने के लिए वकालत का जो पेशा था उसकी गरिमा के उपर करार रखने के लिए टाम किया मैं यह बताना चाहता हूं कि राष्टी ओलमा कॉंसिल कहीं पर कोई हो किसी संधंसे हो हमारे बाद इखिलाफाद हो सकते हैं हैं और अंदाविर रहेंगे लेकिन उसूली इखिलाफ है लेकिन अगर खिदमादों को मानने की बात आएगी तो हम अपने से पहले भी उन तमाम लोगों की खिदमाद का तथक्रा करने में खुझ को सम्मानी को हैसुश करेंगे यह हराष्टी ओलमा कॉंसल की अश्रिकों कि मैं माजित अबंजी साब का नाम भूर किया अगर मेरे पास है तो मुझे माजित साब को शेयर मेरे बहुत पुणाने साथी है, दोस्त है, भाई है, अलफाद में कि मैं कह सकूँ आज से नहीं बीसु साल का तालुक है उनका यह शेयर कि सामान ए तिजारत मेरा इमान नहीं है हर दर पे जुके वो सर, हर दर पे जुके सर वो मेरी शान नहीं कहें हमेरे साथी के उस जट्वे और इमानदारी में जो आज तक छुका नहीं हमने जो पंचलाइन दिया कि हम छुके नहीं, हम रुके नहीं और हम ठके नहीं तो उसमें इनके उस अशार का भी, कि हाशिम एडूकेट साथ हैं, आज जहां भी रात के बारा बज़े मुसिबत होती है ऐसे भूस्य साथी हमारे हैं निसार साथ बहुत से लोग है, मैं किन लोगों का नाम में तमीम बहुत से लोग है तमीम साथ हैं, हम नाम नहीं लेपाएं हैं और अगर किसी का नाम भूर रहें तो ये बिलकुल नहीं समझे कि मैं कहीं किसी की पहचान में या उसकी खिद्मात मुस्तक नहीं पहुची अल्हंदुल्ला अल्ला के हिसान है, कि आपने हमें यहां अगर बैठाला है, तो एक अक चीज़ पर नदर होती है दोस्तों, फराष्टी उल्मा कॉंसिल, उन रवाय की सियासतों, सियासतदानों की तरह, हम लोग सियासत में नहीं आ रहें यहां जत्री लोग है, मैं ज्यादा तर लोगे के बारे में कह सकता हूँ कि इस से पहले राष्टी उल्मा टॉंसल के 99 परसंट लोग किसी दोसरी पार्टी के घुलामी उनों नहीं रही किया क्यों भाय, अगर मेरी बास सही है, तो हाथ उठाके बताएं 99 परसंट मैं कह सकता हूँ, यह स्टेट पे भी, अगर जिनों ने घुलामी नहीं किये है, मैं कह सकता हूँ, कि राष्टी उल्मा टॉंसल, जिन हालाइक में बनी, हमने कोई प्लानिंग करके हम नहीं आये थे, कि चलो हम लोगों को वर गलाएं, चलो हम लोगों को जजबाती ना रह दें, कि चलो हम लोगों को के जजबात को भड़का करके, इमेल्ले और इंपी बन जाएं, वो नहीं दस साल, यहां बहुत से रोग हमारे मौजूद हैं, वो अक्सर कहते हैं, कि मौलाना आपको पार्लिम्न पे होना चाहिए, सियासत से अल्लाँ तालो को निकाल बाहर कर दिया गया है, एक जमाना था, किसी भी कौम का, तीन तबके किरीम होते हैं, किसी भी कौम का, अगर मुस्लमानों की बात करें तो उल्माई करांब, जाजिश बनाने कौम, और तीसरा तबका होता है सियासत का, ये क्रीम होते हैं, जो कौमों के हालाथ को बदलते हैं, अगर इसी को आप दूसरी कौमों में कर लें, तो उल्मा की दगाए सादू संट, गुद्वी जी और सियासत दा, लेकिं क्या सब्तर साल में, किसी एक आलिमे धीन में, किसी एक दानिस्वराने कौम में से, किसी एक सियासत दा में से, एक नाम लिया जा सकता है, कि जिसने ये तैय किया हो, कि हम अपनी कौम में एतबार और एतमाद पैदा करेंगी, जिस दिन राष्टी उल्मा कौनसल बनी, यहां पर हमारे तमाम उल्माई कराम मौजूद हैं, जो शुरू से साथ थे, हमारे जो साथ ही हैं, अगर याद होगा तो हमने कहा था, कि जो हम लोगों के दर्मियान जाएंगे, तो सियासत में, मौलवियों ने भी एक दिकाव माल की हैसियत से काम किया है, तो हमने भी वही समझा जाएगा, जान्स वरे उन्हों भी यहीं काम किया है, और सियासतदानों ने तो गुलामी के आखरी हद्ध कर दी है, तो हमने करा था, अल्लाग के रसूल एसल्म की, हम मुसल्मान हैं, तो इसल्म को अपनी जिन्दगी में शामिल करेंगे, हमने जो आएग, आपके सामने तिलावत की, उस आएग का मकसर ही यही है, कि हमने रसूलों को, तुम्हारे दर्मियान निशानियों के साथ, किताबों के साथ, और शरीयत के साथ उतारा, उसका मकसर यह था, कि लोगों के दर्मियान, अद्ल उ इनसाफ काइम करें, लोगों के दर्मियान, अभी मुलानाने का अल्खान को आयालिल्लाह, कि सारे कि सारे बिला तफरीक मधव मिल्ले मसलग जो दुनिया में पैदा हुआ वो अल्ला का कुम्बा है परिवार है तो अगर एक परिवार के किसी एक को ठेस लगे उसके साथ जुल्म हो तो परिवार के दूसरी आदमी को वो दुख होना चाहिए कि राष्टी उलमा कॉंसल के लावा हिंदोस्तान के सक्द्गर साल में किसी भी duk को मैसूज नहीं कि अगर मैसूज तो ब्राष्टी उलमान को यारू कशलिया की अल्जा के रसूल सल्लम कि नबूत के बाद की सीरत बहुत पयान की जाती है वो तो शरीयत है आपका उठना बैठना चलना पिरना सोना लेकिन चालिस साल नबूत के पहले जहां से हमें पैरना मिलती है किसी भी काम में वो यह है कि चालिस में पंद्रा साल अगर भुरूकत का निकाल दिया जाए एड़र्ट होने का निकाल दिया जाए तो पचीस साल बचता है और इस पचीस साल में एक वाकिया उस पूरी सीरत को बेयान करता है मौला ताहिर मदनी साहब ने भी आमानत की एक बात कि तरफ इशारा किया लेकिन एक बात समय कि अबू जहल या अबू लाम में से दोनों में से कोई हदर कुशिद्दीग रजिया लाँ पास जाते हैं और कहता है कि क्या कोई आदमी एतनी देर में आसमान पे जाके आसकता है तो हदर कुशिद्दीग रीजिया लाह ताला नो जहाते हैं कि झूड बोलता है कहता क्या बैतुल मुकदस जो हजारों किलुमीटर दूर है क्या एतनी देर में जाके आ सकता है तो अगर सिद्धीक रजियल्लाओ ने कहते हैं कि जूड बोलता है तो कहता क्या है वो कि तुम्हारा दोस मुहम्मद सल्लाओ अले सल्म कहते हैं तो अगर उन्होंने कहा है तो काहते हैं दोस्तों वो क्या चीज़ थी वो समाज में मौसरे में वो एतबार और एतमाद था कि अल्ला की रसूल अधिलम छूट नहीं बोल सकते हैं यहीं बात मैंने कहीं कि अपने लोगों से कि जिए हम सियासत में जाएंगे तो कहा जाएगा मौलबी बैमान आया है पुराना सिकारी ने जाल देके आया है हमें धबराना नहीं है अगर कोई छोर कहे जाकू कहे अभी उल्मा कॉंसल के तराने में जबरालम साब अश्रपूरी ने जो इल्दाम की बात कही नजाने कितने इल्दामा किस दस साल में लगे लेकिन अगर आप इल्दामों पे जाएंगे तो काम छोड़ते भाग जाएंगे लेकिन जब इल्दाम लगे तो इसको हवा में में दूराईए अपने दिल को सबसे बड़ा मुफ्ती अगर है अगर दिल मुद्माइन है कि वो चोर काता हम चोर नहीं वो डाकू काता हम डाकू नहीं है वो घलत काता हम घलत नहीं है अगर आपका दिल मुद्माइन है तो दुनिया भाड में जाए आप अकेले खड़े रहिए अल्ला ताला आके साथ अल्ला के हिसान कि आज उल्मा कॉंसल के गाइद नहीं नहीं छोटे छोटे कारकुनों ने भी कारकरताओं ने भी अपने समाज में एतबार और एतमाज पैदा किया है आज अल्ला के हिसान है कि हर आदमी हमारे समाज में यह कहता है पॉलिटिकल गल्यारों ने किसी की माने दूज नहीं पिलाया है कि ये बता दे कि हम लोगों ने कभी एक मर्तम वा मुलाम सिंह यादो अभी जब एलक्षन लड़ रहते और हमारी पार्टी ने जब देखिया यहाँ पर खास्तोर से हमारे राश्टी सचु में नाम लेना भूल जाता मुफ्टी गुफ्राम साथ मौला ताहिर मद्री साथ मौला शाह बख्तर साथ पूरी हाँ उसने ट्या कर दिया कि हम रशाजी को मुलाम सिंह के यह सामने आदम गणनना है मैं तैयार नहीं था मैं जानता था कि एक तरफ मौदी की नफरत होगी दूसरे तरफ मौलाम की मुहबत होगी उस दोनों पार्ट में मैं पिसके रह जाऊंगा लेकिन मुझे जो मौलाना तीनों ने एक बात कही वो यह कहा कि अल्मा कॉंसल का मुक्सद क्या है मैं जान बूच के अंजान बन गया कि मुझे नहीं मालूम कर लगे बताओ कर लगे मैं ने का मुझे नहीं मालूम कर लगे बताना पड़ेगा तो मैंने का जल्म के खिलाफ जालिम का हाथ पकड़ने का ना मराश्टी उल्मा कॉंसल तो इन लोगों ने का पताओ आमिर एक जालिम मुदफर नगड़ते पच्छिम से 657 दंगे करा करके जुल्म करके आ रहा है क्या तुम उसका हाथ पकड़ने की कोशिश नहीं करोगे मैं लाजवाब था मैंने फिर इस्टिखारा किया और लड़ा और मुलाइम सिंग यादो आठ मिनिट मेरे जामतुर रिशाद के दर्वादे पे खड़े रहे और लोगे ने कहा मुलाना मिलना चाहते है नेता जी किस लिए मिलना चाहते है यहीं लखनों के एक बड़े बिल्डर और एक हमारे दूर के अजीज होते है मैं समझता था मेरे दोस्त बनके आए हैं लेकिन वो नेता जी के जड़ बनके आए थे वो मेरा खाना उसक्त खा रहे थे फून आ गया फून लगे एक जाए सर सर मुलाना नेता जी मिलना चाहते हैं मैंने कि क्यूं मिलना चाहते हैं कि आपको बैठालने के लिए उन लोगों के दिमाख नेता बड़े बिल्डर थे कि मुलनी आदमी है दोजार पांच लाग के लिए परसाम रहता है मैं अगर कहूं तो कोई हर्ज ने होगा यह हमारे तारिख भाई मुझूद है अल्ला इनको सलमत रखे कैसे हजारों लोग है राष्टी अलमा कोंसल अगर यहाँ पहुंची है तुम नजाने कितने वो लोग जो नू की इट है अमारत खड़ी दिखाई दे रहे हैं लेकिन नू की वोट अगर यह इटे हट जाए तो अमारत गिर जाए मेरी गारी में टायर नहीं था कई गारियों की बात कर रहे कई लाफ रुप्या उनका टायर का बाकी है लेकिन आज तक उन्होंने मुझे से मागा नहीं मुझे कई मरतबा सर्माई में मिलने गया तो उनका उसकी बात मत करना आज राष्टी उन्मा कोंसल इसी तरह के मुखनिस लोगों की वज़े से यहां तक पहुंची है और ख़ड़ी है मनक नाम ले लिया सामया इसन नजाने कितने लोग है आप यहाएं है यह कैसे हैं आप बैठे हैं यह सिर्फ अल्ला जानता है और फिर मैं जानता हूँ अभी बहुत से लोगों को सम्मान दिया जाएगा लेकिन आप यकीन माने सम्मान के मुस्ताफ मैंने लिये खास्तोर से मेरे साथ नसीम सर्फराज फुर्कान भाई अब्दुर्रामान शाबास यह लड़के जिनकी एक पैसे की तनखा नहीं है राश्ति उन्मा काउंटर में किसी की एक तनखा नहीं है जो हमारी गारी कलाता है हाथे के आएंए के नहीं हमारी के वो तमाम लोगों ने अपनी जिन्दगी वक्ष कर दी है मैं चाहता हूँ इन पच्चों के लिए आज आप यहाँ पर जो दुपर में खाना खाए होंगे तो राग पर सरफराज चगा होगा और इंतिजाम क्या होगा आज यह इंतिजाम है तो नसीम कई रातों जगा होगा उसके साथ उसके साथी जगों होगे तब आज आप यहाँ पर बैठे हैं हम बड़े आराम से आके बैठे हैं मैं चाहूंगा इन बच्चों के लिए एक जोरदार ताली से बच्चों के सब्सक्राइब यह दस साल ऐसे नहीं पुरा हुए यह संकर्स ऐसे नहीं मुकमल हुआ दोस्तों अल्ला के इहसान है राष्टी उल्मा कॉंसल ने जफ साल में एतमाद और एतबार की उस मनजिल को पार कर लिया मैं अखसर सफर में रहता हूँ अभी कन्नोच से एक मरतबा जा रहा था चौराए पर रोपके गारी हमने पूछी कभी कन्नोच ने गिया रास्ते से जा रहा था कि भाई दिल्ली रास्ता कौन से जाएगा ये चार-पांच साल पहले की बात है लोगण जा रहे हो जोका आमिर रशादी जा रहे है ये बताने का मकसद घेर लिया लोगों ने और वहीं बैठाल के चाह पिलाई मौला ना एक मर्दबा आप आईए बेसरो सामानी में आज चोदा स्टेट में अल्ला ताला ने अपने फद्ल करम और आप फद्रात की दुआएं और मेहनत की वज़े के आज चोदा स्टेट में राश्ती जाजमा कौन सकत पहुंचे शुरू शुरू में हमारे बड़ों ने हमारी मुखाल्पत भी थी क्या भी एक इलाका मुकंबल ने हुआ छोड़ों ने भी मुखाल्पत भी तो मैंने यह किसान देश है मैंने भाई मिसाल दी कि धान की एकिस मूती है जो बेहन डाला जाता है फिर वो प्वेर की शकल में आता है बेहन कहते है और फिर उसको उखार के दूसरी जिगार रोपा जाता है उसमें धान जाता होता है लेकिन उसमें पानी भी जादा जिया जाता है धान की ये दूसरी सकल होती है कि अल्ला ने उपर पे बारिस कर दी किसी का उधार का टेक्टर ले लिया और लेके जोद दिया और जोद कैसे छिटुआ छिटुआ को दिया वो सिर्फ और सिर्फ अल्ला के फदल उकरम से उधान होता है उसमें किसी का सबब अख्तियार नहीं किया जाता सिर्फ और सिर्फ अल्ला के भरोशे पर वो घरीब किसान इसी तरह राश्टी उल्मा कॉंसल कि जब क्यादत मुझे सौथी गई तो रुपनी तो हम 20 साल अपने अलाके पुरुवांचल में करते रहे लेकिन हम पौरण निकले और बाहर और जाके हमने ये छुटुवा धान जो हो जा है वह आज 14 स्टेट में दिखाई दे रहा है और ये सिर्फ अल्ला के फद्लो करम मेरे कोई हैस्यक नहीं है अल्ला की तोफीर और उसके फद्लो करम से ये काम मकमल हो पाया है दोस्तों आज बहुत से तन्जीमे मैं यहाँ पर अगर जामतुरिशाथ का नाम ने लूँ एक बेक याद आगिया तो दो हजाराफ में जब मैंने अल्विदाई जुमा को बंदी का अभी ओर्मा कॉंसल नहीं बनी थी साथ तारीक को योगी गिया थे और ये नारे आदम गड़ लगे थे कट्वों के दो अस्थान कब्रस्थान या पाकिस्तान और हमारा एक लड़का मार दिया गया था और जाते जाते मोदी जी ने दो दिन बंदी करा के गए थे और बड़ी तरह से मजबूरों की मार पिकाई हुई और बड़ी पुश्किल थे वो लड़ाई लड़ी गई फिर तेरा को बंकांड होता हुए निस को हमारे रखे मार दिये जाते हैं 11 सिदंबर को अलवदाई जुमात हमने बंदी का एलान कर दिया परसासन बड़ा परसान था कि न कोई अपील ना कोई एलान ना खबार में कोई प्रस्टी किप्ती उसके बावजूद फुदा जिला बंद हो रहा है और रात में मेरे मदर्से को चारु तरफ से पुलिस वालों ने घेर लिया बोट राया धंकाया एक बात मैंने उन से आखिर में कही एस्पी साफ भी थे एडियम साफ भी थे जब बहुत उने का ये सजा वो सजा वला ये वो तो मैंने उन से आखिर में ये कहा कि एस्पी साफ और एडियम साफ ये जो चोगी वो हमारे वालिद ने वहाँ खरीद के रखी थी जो आज तकरीबन 57 साइट की वो चौकी हो गई है और मेरे उम्र भी इत्वाक से 57 को पहुच रही है इसी 5 इसंबर को 57 में दाखिल हो जाओंगा मैंने जब तक अल्ला ताला ने इस चौकी पे मेरा रिस्क लिखा है रोजी लिखी है पूरा हिंदुस्तान की हुकूमत मिल करके भी मुझे अंदर का खाना नहीं खिला सकती और जिस दिन अल्ला अंदर की लिख देगा पूरा हिंदुस्तान की हुकूमत भी अगर हमारी होगी हमारी दोस्त हो जाएगी तो बाहर कोई खाना नहीं खिला सकता मेरी ये बात उस वक्त लोगों के समझ में नहीं आ रही थी और जब वो कनामूजी और कलमाडी ये सारे जेल जाने लगे तब लोगों ने कहा कि मौलाना सही कहते थे ये तो हकूमत के हिस्सा थे और अल्ला ने जब लिख दिया तो जेल जाना प्राए मैंने इसलिए आप वो नारा याद है एक पर रेल में कस के बोलिये मरदानी आवाज में एक पर दूसरा पर किसमें एक पर रेल में और दूसरा जेल में ये नारा दिया गया था हो तैयारी है कि रही है है कि रही है हमने जामतर रिशायत की अभी हमें गुजरा जाना था हमारे पास पैसे नहीं थे यहाँ पर हमारे हाफिस साब बैठे हैं अमिर उद्दिन साब है क्या है कही है बाहर गये मुझे गुजरा जाना था गुजरात में राहुल जी है कि कौन है वह दलित ने था हार्दिक पटेल नहीं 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 है है जिगणीश में वानी हार्दिक पटेल और एक और कौन था हर्दे हर्दिश ठाकूर यह तीनों कहीं दिखिर पूरी कांगरेज घूब रही थी मैं हसास तबियत का अदमी हूँ नाइसाभी बर्दाश भी कर सकता मैंने कांगरेश वे सवाल किया लोगों से सवाल किया अपने मदर्चे में असाज़ा से सवाल किया कि राहुल के एक गिर कोई मुसलमान नहीं दिख रहा है वो चर्ज में जा रहे वो मंदिर में जा रहे वो यहां जा रहे वहां जा रहे लेकिन वहां आहमद पटियल जो उनका सबसे बड़ा चमचा था वो भी दाहिने बाई दिखाई ने दे क्यों इसलिए के मुसलमान तो इनके बाप नहरू का गुलाम था इनके दादे निंदरा गादी का गुलाम था इनकी मा सुनिया गादी का गुलाम था और अब राहुल गादी था गुलाम था इसलिए इनकी कोई जरूरत नहीं है और मैं गया खुदा की किसे मुस्ट जाने का किराया यहाँ पर हमारे परदेश पादेश पूरा नंत नयर भे हम लोग जानते हैं शाह शाह समथ और्फ नयर साथ मैंने इंसे कहा यहाँ आपनी गाड़ियां लेके तयार रहें मैं चाहता हूं ऐसे लोगों के लिए आप दूद्वाज इस्तबाद करें लोगों करते हैं हाफीची मौजूद नहीं है हमारे साथ याठ हजार रुप्य महिना तनखा पाते हैं तुशन करते हैं जब इनसे कहा मेरा दर्द यह है कि अगर मैं जाता आज महां मुसल्मानों को सीट भी नहीं दी जा रही है कांग्रेस की तरफ से तो मैंने अपने लड़कों से वा कहा कि हम जब यह कहते हैं कि हम जंडा ले के जाते हैं तो उस जंडे में चार फिट का दंडा ले जाते हैं जंडा तो दो फिट का होता है यह पांच फिट का तंडा होता है तो जब कोई मामला सीधे से नहीं होता है तो जब धंडा उंटा पलटते हैं और जब धंडा समझ गए तब आईवाने उकूमत की कुर्सियों पर डंडा चुकी जा चुका है तो बराबर बैठ नहीं पाते हैं फुचुकते हैं और जब धंडा डाता है तो पहली मर्तबा उन्होंने पांच सीटे गुजरात में दी दो देने वाज़े थे अगर आप कोजाद हो तो उसी डंडे ने तीन सीट मुसलमानों की बढ़ा दी और वो पैसा जाने के किराया एक लाख रुपिया हमारे उस गरीब हाफिजी ने अपना मकान बनाने के लिए रखा था कहां मौलाना मकान बाद में बनेगा ये वक्त दुबारा नहीं आ सकता जब मैं पहले मर्तबा जेल से 2000 में निकला तो उस वक्त भी मेरे पास खर्चे के पैसा नहीं था तो हमारे जामतुर रशाद के असाद्धा ने पचास पचास रुपिया बीस बीस रुपिया आपस में चंडा करके अठारा सो चालिस रुपिया मुझे दिया था और अठारा हमारे बुद्र मौला नाइम सिद्धी साथ हफिदा उल्ला अल्ला उनकी हवादत फरमाए वह बराबर आज यहां हमारे लड़के कुछ आए हैं तो हमने यह तैय किया था कि मौलबी सिर्फ लेगा नहीं हमारे जामतर रिशाद में है मौलबी सिर्फ लेगा नहीं मौलबी चंडा देना भी सीखेगा यह जामतर रिशाद की खुसूसियत है और हमने यह तैय किया था कि जो लड़के हमारे आएंगे वो सो रुपिया पच स्कूलीव करते हैं जहां पर वह देने का घंसिक है सिर्फ लेने का नहीं वह मुझी जकात देने वाला भी बने अगर ऑग उजकात लाकर के मदर्सा चला सकता है तो जकात दे के मदर्से के एक छोटा सा काम भी कर सकता है इन्शाल्ला दोस्तों आज रिलीज का काम पूरे हिंदुस्तान में न जाने कितनी जमातें कर रही है उसमें खास्तोर से मुकदमा जिसको देखिये मुकदमा लड़ रहा है कि 2008 से पहले अगर एक भी तन्जीम शक्सियक का नाम मैंने बता दिया था किसी तन्जीम की भसोब नहीं था कि जिनके उपर आतंगबाद का लेवल लगा दिया जाए कोई इस्तमाई मुकदमा लड़ने का इलान कर दे यह ताकद भी राष्टियों मा कॉंसल नहीं अथा थी कि हमाने हुकुमत में रहनेवानों से यह गवा मुझूद है आख में आख जाल के बात करने की पहले जिन ते 31 जन्वरी 2008 को हम लोग जंदर मंतर पे गए थे एक तारिखी ट्रेन लेकर के उन्दमा एक्स्प्रेस वहाँ पर कुछ लोग जो दिल्ली में हमारे प्रोग्राम को देख रहे थे उनके यह से हो मिनिस्टर के OSD से बात हो रही थी बहुत गोर से सुनिया गया यह आपने दस साल में कितना संगर्ज किया क्या पाया और उस पांच फिर टंडे ने क्या किया हम वह आ गए हमने पूछा क्या बात भार बार पार्लिमलिंट का जो किसे चो है वो आ रहा है पार्लिमिंट ठाने का आप भार बार कुछ करों जाता आथा जाता है जाता आता है तो बताया वो हम नोगों को हम मिनिस्टर के मिलने की बात हो रही है वो कहरें दो तीन आदमी आ जाओ मैं माफी के साथ बहुत तल्ख बात है कहने जार उलमा हमें माफ कर देंगे उलमा को एक अठ्था करना में ढखता उलना है आप बैठा लिए वो छटक के मेड़क तोर लेंगे हमारे साथ भी माने मेड़क उन लोगों को कहा है जिन्होंने इल्जाम लगा करके जो उन्होंने शेट पाथा कि छुप करके वार कर रहे थे कि उनको बीच का कहा जाए क्या कहा जाए उस वक्त हमारी सफों में मौजूद थे अगर उनमें से एक को छोड़ देते तो पहले ही दिन इत्याद ख़त्म हो जाता तो वो बारा लोग थे वो का रहते हैं वहाँ होम मिनिस्टर साथ की दो आदमी लेके आ जाओ लास में चार आदमी तक तयार हुए तो जब वो दुबारा इस सो आया तो मैंने उससे मुबाइल ले लिया और मैंने का ओस्टी साथ अपने उस होम मिनिस्टर से क्या दो कि हम बारा लोग हैं अगर बारा को बुला सकता है तो ठीक है औरना तुम्हारे डंडा कहां समझ गे डालने की ताकत रखते हैं आप यकीन मानेंगे वो पहले दिन जो डंडा था वो फौरन अपना काम कर गया और वहां से फौरन एक मिनिट में दानिस्वरानी कौम थे जो मामला कर रहे थे और दो एक की बात हो रही थी आठ मर्दबा तस मर्दबा आ जा रहा था और जैसे हमने डंडा घुमाया फौरन आडा रा गया कि 12 नहीं 24 लोग आ जाएं जितने आना हो आ जाएं और बड़ी अजिप्सी बात पता हुना कि जब वहां पोचे जो चितंबर हम साथ थे आए घड़ी देखी लूंगी उंगे अपने दुरुस्त की ऐसे दुरुस्त किया उन्होंने और दुरुस्त करके कहा आपके पास 20 मिनट था अब 18 मिनट बागी दो मिनट खतम हो गया तो मैंने का यह तु लूंगी वाला भी टाइम हमारे में से ले लिया इसमें मौला याद होगा मनगा चलिया उठिये ऐसे हराम खोर हो मिनिस्टर से हमें बाद नहीं करनी है जिसके पास 22 क्रोड मुसल्मानों के बाद करने के लिए 22 मिनट का वक्त नहीं है और हम लोग उटके खड़े हो गए लोग कहते हैं चिदनबरम साब उर्दू नहीं जानते हमने दो मिनट में वो जो डंडा था जो तेवर था उर्दू सिखा दिया और उन्होंने क्या मौलाना तश्रीफ रखे हम आप से बात करेंगे और 55 मिनट बात किया तो दोस्तों यहां तक पहुचने में अभी इंकाउंटर हुआ लखने हुए एक इंकाउंटर अखलेश साब ने जाते जाते कर दिया हमने अखलेश साब से कहा किया आप जाइच करा दो हम दो हजार एक से महाराज गन कुशी नगर या कुशी नगर के साथ हैं कि नहीं है वो लड़ाई गड़ी कही है कि नहीं जी मर्दानी आप आद में बताएं यादो जी आप बताएं हमने उस जमाने में हिंदू युवा वाहनी के लोगों से उसी डंडे और जो रेप करते थे मुस्लिम समाज की लड़कियों का उनको रेपिस्ट बना करके आदालोतों के कढ़ेरे में ख़ड़ा करने की थाथ था और जैसा है योगी जी चीफ मिनिस्टर होते हैं हम इन हराम खोर अखलेश यादो लाहूर यादो गाजी के दो नहीं उत्तर पर्देश में यादो होने जा रहे हैं सोनिया इन हराम खोरों से अभी केजरिवाल हराम खोर से हम जा करके गुजारिश करते रहें कि सिर्फ जाच करा दो हमने का जाच से क्यों घबराते हो जाच क्यों नहीं कराते हो कोई खलत मांग तूने जी हमने तो जाच के बात की थी हमने यह तो नहीं कहा दो ताहिर मदनी से करा दो हम वे जो संधानिक उने जैंसी उसे कहता करा दो जाच नहीं कराई लेकिन योगी जी जानते थे 2001 से मुझको चीफ मिनिस्टर होते ही होने के आठवे दिन यह हमारे पत्रकार अहबाब बैठे हैं क्यों सब आठवे दिन जाच का आडर हो गया या नहीं जी हुआ कि नहीं हुआ इसलिएक योगी जी जानते थे कि इस मसले को लेकर बहुत-बड़ा अंदोलंग अशाजी खड़ा सकता है अगर वो अपने को बहुत-बढ़ा वाला समझते हैं तो यह भी समझते हैं कि मुझसे बढ़ा वाला है मैं शुकुर्गजार हूं उनका मैं शुकुर्गजार हूं जो की जी का कि जो इनसाफ हमें इन हराम खुरों से बटना हाउस में नहीं सका वो लखना इनकाउंटर में हमें इस हुकूमत में बिल गिया लेकिन साथ ही अभी एक और इनकाउंटर हुआ एक हपते के अंदर दू इनकाउंटर होता है एक अले कर में होता है और दूसरा लखनाओ में होता है लखनव वाला योगी जी को फोरें पता जल जाता है कि फेक इनकाउंटर है और दूसरा इनकाउंटर एक हराम खुर एस्पी करता है वहाँ पर मीडिया को बुला करके फिल्म दी शूटिंग करता है ये लोग तो खाते पीते घर के थे लेकिन वो तो गरीब और मजदूर खानदान के थे हमने आपकी बात मान लिए वो मुझरिम थे अभी तो ये तिवारी का भी पता नहीं चिला कि मुझरिम था कि नहीं था अभी तो पुलिस वादा का रहे है कुछ और लेकिन वहाँ पर पचीस लाख रूपिया और बच्चों की तालीम और नोगरी भी दे दी गई लेकिन अलिगर के इंकाउंटर पे ना तो सोनिया जी का फून आया ना खिलेश भाईया को दर्द हुआ और ना मायोती के पेट में मरोड हुआ जानते हैं क्यूं इसलिए घुलाम काउमों की कोई हैसियत नहीं होती अस्ते करके यहां से जाओ मैं अभी अपने अब दुर्रावान कहीं है अब छोटा जल्का हुआ घर का है जब तक कि घर का एक अग बच्चा अपने घरों में इस्कूलों में दीवारों पर राष्टी उल्मा कॉंसल नहीं लिखना सीखेगा तब तक इनकलाब नहीं आसकता आप MBS पन करके खौं को इनकलाब खौं का इनकलाब नहीं आसकता MBS का मतलब समझते हैं मिया, बीवी, पच्चे समेत, पूरी खोम मिदियस हो गई है, उन्हें डर लगता है किसके, योगी से, उन्हें डर लगता है मोदी से, मैं पूछना चाहता हूं, मुसल्मानों, साथ साल ये सिकुलर पार्टियों की जो हकूमते थी, उसमें जो सूरज निकलता था, अब क्या मोदी जी की हकूमत में वो सूरज तुम्हारे घरों में नहीं पहुचता, बोलिये, हवाई नहीं चलती, ताकत पैदा कीजिये, इन से लड़ने की, आइंदा, आज जाद विरादरी की बात होती है, सबते पहले अगर किसी ने जाद विरादरी को राजनीती में शामिल किया तो वो नहरू था, 1952 और 51 के एलक्षन में काफी लंबा चला था, नहरू ने मौला अबुलकलाम रादाज को रामपूर से टिकेट क्यों दिया, क्यों नहीं बनारस्काषी से पंडितों के दर्मियान भेज करके मौला अबुलकलाम आजाज को क्यों नहीं तिकर दे करके जितवाया, उस वक्त तो कांग्रेस अगर गधे को भी तिकर दे देती तो वो जीत जाता कि नहीं जीत जाता भाई, तो जाद भी रादरी की शुरुगात महीं से हुई उसे के बाद नेहरू ने गाधी पूर से भुम्यार पोटी कर दिया आजम गड़ यादो बहुल था चंदर जित यादो को इंद्रा गाधी ने दिया तो किसने किया भाई आज कहते हैं भाजपा जात धर्म की धर्म की राज़नीती कांग्रेस ने शुरू की राम मंदिर 184 से पहले भाजपा का मुद्धा नहीं था और जब भाजपा ने इस मुद्धे तो उठाया तो राज़ी उगाधी ने 1884 में ताला खुर्वा करके अपने को हिंदू का सबसे बड़ा समराथ बनाने की दिखाने की कोशिश की जब सबसे पहले करंशी के जरिया पूरे मुल्क में विराथ हिंदू सम्मेलन विराथ हिंदू सम्मेलन अगर किसी ने कराया तो नहरू ने शुरू कर वाया जो आज लोग कहते हैं सेफलिर्दिम के हामी थे 1991 के एलक्षन में अडवानी जी ने अगर सोमनाज से अपने एलक्षन का विगुल बजाया तो राजु गाधी ने अजोधिया से विगुल बजाया तो धर्म की राजनी की किसने शुरू की पहले आपको ये समझना होगा मुलायम सिंग जादों ने 1989 में चीश मिनिस्टर होते हुए जिने बाबरी मस्जिद बचाने का तमगा दिया जाता है शाम नामा 6 जिसंबर 1992 का जाकर उठा लीजिए और नब्बे का तीस तीस नॉम्बर मनीस्टर नब्बे का जब गोली चली थी तो मुलायम सिंग यादों ने ये बयान दिया था कि हमने किसी भी वो क्या कहते है कौन का कारसेवक पर गोली चलाने का आडर नहीं दिया लेकिन ये हराम खोर मुसल्मानों का मुनाफिक आदम खान ने का नेता जी चुप हो जाओ और रो रो के जाके मुसल्मानों ने कहा कि तुमारे लिए मुलायम सिंग यादों ने गोनी चला दी और मुसल्मान आज तक उनका हिसान मान गाँ यहां तक चला गिया कि हम काफिर हो गए ये कह कर गे मूर्वियों ने ये बात कही कि अब हमारी हफादत उत्तर पर्देश में मुलाइम सिंह यादो करेंगे क्या कोई मुसल्मान ये कह सकता है क्या ओू मसल्मान भाकिर हैगा अल्ला तौला चुक्ती पेचे लेगे और मुलायम शिंह अपासत करेंगे मुलायम सिंग यादों ने जो सबसे बड़ा कार्मा किया मुसल्मानों सुन लो कि बादनिस 209 में आयोध्य थाना था थाने का नम आयोध्य था उस थाने का नम बदल करके कि रॉका रॉम राम जनम भूमी थाना कर दिया वननीस वनवासी में उससे नियत का पता चल जाएगा बुसल्मानों कि ये कितना बड़ा मस्चित का हामियोर से गुलर है अब तो आरेसेस ने फुल पैंट शुरू कर दिया है अब तो किसी धोती में फुल पैंट शुप नहीं पाएगा लेकिन जब शुप जाता था तो मुलाइम सिंग यादो जैसे और उसका ये बेटा अकलेश यादो ये चड़ी भी लंगोड भी और फिर चड़ा भी आरेसेस का खाकी रंका पहिंते थे जहन में डाल लो नसी मुद्दीन सितीकी सावा आज महां नहीं है घुलाम घुलाम होता यहां से निकल के वहां घुलामी करने चला गिया आए हमारे पास हम चलके नहीं गए थे हमसे मदद तलब की हमने जो उन्हें मदद दी ये कह के दिया कि मायती सावा आपनी हराम खोर रही है पांच साल की हुकूमत में हमारा बहुत बड़ा योगदान था मुसल्मानों का लेकिन आपने हमारे ले कुछ नहीं किया उनको भी एक तिवारी याद है लेकिन उनके पांच काली दास पे चीफ मिनिस्टेट का हुदा लेने के दस्वे दिन ये बिर जिलाल हराम खोर जो था उसने दो मुसल्मानों का खतलया महा कर दिया इंकाउंटन कहके कि बेन जी आपको मारने आए थे और उनके जेब से नक्षा निकला है पांच काली दास का आप सोचिए और तसवूर कीजिए कि जो आदमी सीम को मारने आएगा अगर यहां बार निकल के लखनों में किसी कुटे से पूछे कि पांच काली दास कहा है तो भूख के बता देगा इधर है चले जाओ और जो इतना बड़ा काम करने आया सीम का कतल करने सीम को उड़ाने आया है उन नक्षा लेके जेब में घूम रहा है ऐसे कदेब डीजेपी बन जाते हैं नक्षा लेके घूम रहा है लेकिन क्या कहें अदालतों को लोग कहते हैं माननी अदालत हैं उनके खिलाब कुछ बोल नहीं सकते हैं अदालत यहां पर हिंदुस्तान में सम्विधान के मातात है अगर जज बैमान होगा तो जज को बैमा कहेंगे कि कंटेंट आपकोड लगता है लगने दो मुझे मारू में किया कंटेंट होगा तो सबसे जाधा छे महिने की सदा है कंटेंट की जब मुझे वो सदा देगा बुला करके तो कल्यान सिंग को तो बाबरी मस्जिद का कंटेंट जो है एक दिन का देगा लेकिन आमिर रसाधी को वो छे महीने से कम नहीं देगा तब मैं यह फिर कहूंगा कि मैंने तुझे बैमान कहा था आज फिर तुमने कंटेंट में अब क्यों अदालते क्या रही है इलहाबाद हाई कोट के चीफ जस्टिस ने पिछले तीन साल पहले कहा कि अदालतों में कुछ सड़ रहा है अभी चार सुप्रेम कोट के जजों ने जिसमें आज मौजूदा चीफ जस्टिस आप इंडिया है उन्होंने अपने मिश्रा जी के खिलाफ प्रेस कांफरेंट भी की थे हिंदुस्तान की तारीख में पहली मरतबा इसका मतलब यह है कि उन लोगों ने ये कर करके आप लोगों को ये हग दे दिया है कि बैमान को बैमान कहा जाए चाहो वहां बैठा हो चाहे यहां बैठा हो चाहे हिंदुस्तान के किसी कि सलाटर हाउस का मसला आया यह से गुलर्द अखलेश यादों ने अगर आज मुसल्मान 25 लाक ओबीसी मुसल्मान और दलित बेरोजगार हो गए हैं सलाटर हाउस इन जीटी बार बार सुप्रिम कोर्ट बार बार नोटिस भेज रही थी कि उसको लीगल कर लो जो उसके पैमाने है उस पैमाने को पूरा कर लो और उनको लाइसन्स दो लेकिन अखलेश यादों ने उनको लीगलाइ को ने इन जीटी की बात मान करके अगर वो बन कर दिया तो बताओ मुझी निम कौन है मैंने फैसला करूँ आपको करना होगा कौन है किसके बताओ ते नरीयों के पूजी पत्यों के लिए तो आप सुप्रिम कोर्ट चले जाते हो लेकिन घरीब जो दाल रोटी खाता है सलाटर हाउस से उसके लिए क्या रखलेश यादों ने कोई आवाद उठाई कोई आवाद उठाई दोस्तों जब तक मैं सियासत में नहीं आया था तो इन सारे हराम खोर सियासत दानों का बड़ा चहीता था इसलिए कि मैं भी आशिरवादी मूलवी था मेरे सारे आशिरवाद लेने आते थे, भाउजपा वाले भी आशिरवाद लेने आते थे और जैसे ही मैंने ये प्रोफ़ेशनल बाइमान और हम एरमकार स्यातत्तानों और पार्टियों के खिलाब आवाद बलंड की मेरे अंदर इतने कीड़े पढ़ गे कि जिसका आप तसवूर नहीं कर सकते अगर मैं कमजूर दिल का होता तो यह जो भासपाई मुसल्मान कांग्रेसी मुसल्मान भासपाई मुसल्मान और सपाई मुसल्मान इन सबों ने इतने कीड़े डालने की कोशिच किये लेकिन अल्ला की फदल है अल्ला जिसे रख्यों उसे कौन चेखे दोस्तो राम मंदिर की बात हो गई सलाटर हाउस की बात हो गई इंकाउंटर की बात हो गई अगर दो हजार वन्नीस में उल्मा कौनसिल यहां हमारे गाधी आदिल हक्कानी साथ मैं कहूंगा खड़े हो जाएं यह हमारे बहुत अहम आदमी इनका तालियों से इस्तिक्बाल कीजिए इनकी कोशिशें हैं और इंशालला ताला तकरीबन पूरे मुल्क के साउट औरिसा माराश्ट पूरे साउट हरियाना पंजाब उत्तर परदेश सारे बियार इन सारे जगा के एक से MP एक से राश्टवा के मिंबर और बहुत से राश्टी अध्यक्स जो भी पार्टियों के हैं इन तमाम लोगों से हम लोगों के मुलाकाद हो रही हैं और जिसका शारा श्रे हमारे अदिल साब को जा रहा है जब मैं जाता हूँ तो वहां पर वो रू हमने यह पहले दिन टैकिया था हमको 2009 में सोनिया गादी क्यांसे रामरेस यादों मर गए वाई उन्होंने का मैडम मिलना चाहती हैं हमने का मिल ले दूसरे दिन वो एक साहब हमारा टिकट ले करके काने लगे मोड़ना बिजनस के लास का बिजनस पर जोर जादा था वो समझते थे बिजनस करना है तिकट लेकी आगे एक इनुवा गाड़ी भी मेरे पास इस वक्त किराए की वो थी क्वाईलिस कि मोड़ना कल सुबह आपकी फलाई थे यह गाड़ी खड़ी रहे की रात बर और आप महां जाएंगे है शेराटन होटल में ठहरेंगे और वहाँ पर फिर मैडम का अडर आएगा तो आप मिलेंगे तो मैंने उनसे एक सवाल किया था कि मिलना कौन चाहते है कर लेंगे मैडम तो मैंने का ठिकेट उनका बनवा और मेरा क्यों बनवा रहे हैं राउल गादी ने भी जब हम 22 दिन हम लोग बैठे थे यहां हमारे लड़के कुछ मौजूद होगे जो दिल्ली में 22 दिन बैठे थे 341 पर राउल गादी परसान होके तो उन्होंने फुर्सी सेयद जहाँ नदीम साहब है उस कुर्सी पर बैठा था वो और एक पाटिल साह उसके गवाँ हैं अल्ला इन्हें सलामत रखे बहुत से इनके एसानात हैं दोस्तों इस आदमी ने अपना कारूबार खतम कर लिया जितने जिलास हुए उसमें अपने कारूबार का पैसा उठागे दे दिया आज कोई कारूबार नहीं है आज दूसरा अपना काम कर रहे है ऐसे मुझाहिदों के लिए आप ऐसे नजाने कितने लोगे जो आज दस साल पूरा हुआ है मैंने कही मर्तबा कहा कुछ पैसे आ गए थोड़ा सा ले लीजिए उन्होंने क्या मौला ना आपको देख लेता हूँ पैसा मिल जाता है अल्ला इस मुझाहिद को लिल्ला फिल्ला काइम रखे राहुल वो लेके आए धरने पर उन्होंने सारी बातें कर ली का मौला ना कल राहुल जी जब वक्त देंगे आपसे तो आप आज आईएगा मिलने मैंने उन्से का राहुल गादी आएगे कल लिए मौला आप राहुल गाजी को जानते हैं तो मैंने का तुम्हारा कराउन प्रिंस होगा हम वो समुदायों में समुदाय हैं कि अगर हैसे हाथ हटा लेंगे तो फकीर हो जाएगा विकमंगा हो जाएगा और हमने नारा दिया था संतेरा में दिल्ली मे जाकर के सनिकारा में राहुल गाजी को हमने उत्तर परदेश में तक्रीर नहीं करने दी कई जिगा बंदक बनाया तो नारा दिया था यूपी में राहुल को रोका अब सीला की बारी है फिर भी गरन माने पूरे मुल्क की तयारी है अल्ला ताला अपने बंदों की दुआ से मतलब नहीं लेकिन अपने दुश्मनों को परास्थ करने की ताकत अल्ला ने जुबान में से कहलवा दिया तो परास्थ करके दिखा भी दिया और फिर इस मर्तबा महा करबंदन मन रहा है जो खबरे आ रहे हैं 25 मायती ने ले लिया 30 अखलेश भाया ने ले लिया तीन तीन परसंट के जाट वाली विरादरी के नेता अजीश सिंग ने भी ले लिया और दसबारा कांग्रेस ने भी ले लिया और मिया भाई घंटा ही रावाए मुसल्मानों अगर अल्ला से डरते हो तो मूदी से डरना छोड़ दो छोड़ोगे के ने छोड़ोगे आवाद सीरी है यह बीच वाली आवाद नहीं होने चाहिए जनानी आवाद नहीं होने चाहिए हम खड़े हुए थे वुलाइम सिंग यादों को पसीना आगिया आजमगड में हंदुस्तान की तारीख में जब मैं आजियां से लखनों से चला था तो खुदा की किसम मेरी गारी में डालने के तेल का पैसा नहीं था तेल का पैसा नहीं था उधारने के तेल दो गारी में डालके गए थे और जब आजमगड पहुँचे तो यहां शाब अदीन भाई बैचे हैं कहीं होंगे खड़े होंगे अल्ला इसे सलामत रखे आजमगर से सो किलो मिटर पहले जो पहला इस्तिकबाल किया तो नब्बे कार यूं से इस्तिकबाल किया और जब शागन पहुचे कि यह मुझे तीन वकर आया खड़ो के खड़ो जाए एक साब पार्टी में आज आज नहीं है इन लोगों ने मिलकर के वाद 200 गारियों से इस्तिकबाल किया और पर कारवा आजमगर जब पहुचा दो साथ से आफ सो गारियों का काफला था हिंदुस्तान की तारीख में नहरू और तमाम नेताओं का इतना बड़ा काफला हिंदुस्तान की आवाम ने नहीं देखए आज तक नहरू के सामने किसी मुसल्मान नहरू से लेके राउल गाधी तक खड़ होने की ताकत नहीं पैदा की दोस्तों अगर तुम साथ दोर वसाइल का इंतिजाम करा दो जिससे अपने बच्चों को पालते हो उसी में से हलाल कमाई से अगर राश्टी अलमा कॉंसल को भी पालना शुरू कर दो तो सोनिया गाधी के मुकाबले में मेरी बेटी यतनी अलहमदुल्ल्ला अंग्रेजी की तालीम उसके पास है कि सोनिया अंग्रेज है तो क्या हुआ उससे अच्छी अंग्रेजी हिंदुस्तान में रहकर के बोल के दिखाए वो मेरी बच्ची भी खड़ी होके उसके ताकत से उनका मुकाबला करने की ताकत रखती है हम मुलाइम सिंग के सामने कोई सारे लोग पूरा हिंदुस्तान के आए गए पंदरह सो हराम खोर ओलमा पंदरह सो एतनी लंबी लंबी टोपी माने कभी देखा नहीं था एक दियनने वाला नेता मुंबाई से देखिया आया था समझगा गारें में टोपे नहीं आठी थी तो उचार के गारें में बैठे थे करोर रुपिया मुलाइम सिंग्यादों ने खर्च किया पैसा प्राटने का आलम ये था कि दो जगा उलमा कॉंसल के आफित में दो टोपीट डारी वाले बैठे थे ये नहीं समझा ये हमारा दुश्मन है उनको भी पाँच पाँच जदार दे के चले गए मुकाबला करना सिखो और वो हार के आजम कर से गए फूरी हकुमत लग कैसी अखले सियादों की और भारस सरकार को आईवे निए सत्तर अस्ती हदार फर्दी ओट मरवा करके आजम कर से जीते हैं वो डंड़ा वहां भी काम के जिस डंड़े के हमने तस्किरा किया अगर हम आज एलान करते हैं कि इंडिये ने मोदी जी ने मंगाई की मार ये मार वो मार तू मार चप्पान इंच नजाने क्या क्या करके आए जनता उनसे भी परशान थी जनता इनसे भी परशान है इसने हमने ये तय किया है किस मुलक में अगर 99% में अगर कहूं तो घरत नहीं होगा कि शोशित और फंचिस समाच के दोग रहते हैं जिने आज तक अपने अथिकार नहीं मिले क्या मिले सिर्फ मुसल्मान नहीं 99% लोग ऐसे हैं या नहीं है कि जिने उनके अथिकार नहीं मिले इसलिए इंशालला आज तक जतने वो बने उसको किसी जे परकाश नाराईन ने बनाया किसी कल्ओ चोधरी ने बनवाया किसी वीपी संग ने बनवाया पहरी मरदा हिंदुस्तान कि तारीख में जो हमने नारा दिया था एक ताकर नास चले का मिस्लिम हिंदू साथ चले का ूहीं लोग हिंदू मुस्लिम साथ चले करके इसको मुझलम माना बदलेटा जो हमारा है 70 साध मुसल्मानों ने इ्मानधारी से सवय हिंदू नहूं से लेकर के वीपी सिंग, वीपी हिंदू, कर्दूरी ठाकुर से लेकर के, मोदी जी से लेकर के, मुलाइम लालू भालू तक, और ये जग जीवन राम से लेकर के, आयती, मायावती, और राम बिलास पास्वान, अम बेट कर, और नजाने केतने लोगों का सब को इमानदारी सी क्यातत में, मुसल्मानों ने देश को बचाने के लिए वोट किया था, किया था कि नहिकी था, अमर्जन्टि के खिलाब जsters ले परकाष नाराईन आये, मुसल्मानों थे से जादा साथ दिया, वीपी से नहाए, मुसल्मानों ने साथ दिया ये हिंदुस्तान की तारीख में पहला विकल जिसका नाम होगा S, S, A S, S, A शोशित समाज एलाइंस N, B, A, S, W, S, A शोशित समाज एलाइंस और जिसकी क्यादत इंशालला ताला और राष्टी उल्मा कोंसल करेगी हम मतपरदेश में भी एलक्षन लड़ेंगे हम राजिस्तान में भी एलक्षन लड़ेंगे अभी 36 गड़ में हमने काम नहीं किया है इसलिए हम वहाँ पर अभी बात नहीं करते लेकिन हमारा आठ साल से मतपरदेश में और राजिस्तान के लोग या आएंगे नहीं आएं आएं हैं मतपरदेश के लोग भी आएं हैं वहाँ पर इंशालला ताला और पूरे हिंदुस्तान में अगर अगर लाने चाहा तो एक तीसरा विकल्प इन दो भाइमानों से नजाद दिनाने के लिए इमांदारी राने के लिए मैं आपको बता सकता हूँ कि राश्तियोनमा कॉंसल हमारे पास ऐसी लोग मुझूद है कि बगेर किसी इंकम टेक्स के बगेर किसी इंकम टेक्स के देश के पास जो संपत्तियां अपनी हैं अल्ला की दूई है उस संपत्तियों के बदूलत पूरा हिंदुस्तान चलाया जा सकता है सिर्फ एक चीज वो इमांदारी की बदूलत राहु जी जी कहते थे कि एक रुपिया चलता है तो एक पैसा पहुशता है मोदी जी कहां तो जो चलता है वो पहुशता ही नहीं यह उनसे आगे निकलके ले जाते है नीरो भाई मित्रो अब क्या करें लेके चला गया चला गया चला गया मित्रो तो राष्भक्ति देस बक्ती में एतने लीन हो गया है एक मर्तबा यही तरीका उनका होता है न मित्रो बताओ गाय दूद देती है कि नहीं देती है देती है कि नहीं देती है देती है कि नहीं पूछते है नहीं एक मरता उन्होंने अपनी तकरीर में कह दिया कि हमारे गुजरात में सारा काम गुजरात में होता है हमारे गुजरात में बैल भी दूद देता है और अब अब कह दिया तीच्छे से आके उसने कहा सर बैल दूद नहीं देता है मोदी जी कैसे मान लेंगे जिए जाइन घजा घास खाती है कि नहीं घाती है लोगों ने खाती है कि फूछते है लोगों ने का खाती है तो जब गाएंग घास खाती है और दूज देती है तो बैल घास खाता है गो नहीं खाता है तो खाता है सवासो करोर देश्वासियों का आशीरवाद है अब दुनिया के कोई ताकत बैल को दूज देने से नहीं रोक सकता तो ये बैल से भी दूति लवा देते हैं जूठी बोलना जो चाहों बोल लो तो राश्टी औरमा कॉंसल उत्ता पर्देश में हमें खास तोर से सबसे दाधा का हमारा यहां है काटन इंडिस्टीज उद्योगनीटी ऐसी काश पीतल आतर कार्पेट बनारती साड़ी टूरिज्म आपको पता नहीं होगा कि आपके बाप दादा के बनाया हुआ ताज महल पूरे हिंडुस्तान में टूरिज्म से जो पैसा आता है उसका सबसे बड़ा हिस्सा सिर्व उत्तर पर्देश के ताज महल से मिलता है कहा कहा मिटा होगे हमारे पास वो सारी चीज़े है वेलफियर इसकी में है तमाम लोगों को वेलफियर इसकी में दाद धरम किसी चीज़ के बगएर तालीम आपका बुनियादी हक है ए्लाज आपका बुनियादी हक है रोटी कापना मकान आपका बुनियादी हक है राच्च्चि उल्मा कौंसर हमें अमेंद है इन्शाल्ला ताला कि इस एलक्षन में हम उतनी टाक्फट में जरूर आएंगे कि हमारे बगेर कम से कम किसी की हकूमत नहीं मनेगी इन्शालला ताला तो राश्टी उल्मा कॉन्ट जो किसी सरकार ने आज तक नहीं किया कि अगर मौत से किसी की भूग से अगर मौत हो जाती है तो उसकी जिम्मदारी तै की जाएगी चाहे वो परधान से रेकर के डियम तक जिले में जो उसका जिम्मदार होगा उसको 302 के ताथ उसको उपर मुकदमा चलाया जाएगा ऐसी तमाम चीज़े हैं वक्त बहुत कम है इस मौझूदा सरकार योगी जी की यह है फरवरी का जो डाटा उसने पेश किया है तेरा सो सततर मुड़ेड किया बतीस सो अंतीस मुझृम की रिफ्तार किया तीन सो अंचास मुझृम को घायल किया और चवालिस मुझृम का मडर हुआ लेकिन इस मडर में सिर्फ मौवजा एक आदमी को मिला मैं योगी जी से यहां से सवाल करना चाहता हूँ एक समुदाई विशेश एक जातिय विशेश को सिर्फ यह मिलेगा या पूरे हिंदुस्तान की आम जनता के लिए आप आगे बढ़के यह काम करेंगे अखलेस यादो जो सबसे क्लीन चीफ मिनिस्टर कह लाते हैं अभी कैक की रिपोर्ट आई है कैक समझते हैं हिंदुस्तान का सबसे बड़ा इधारा जो हिसाब किताब रखता है सत्तानने हजार क्या जो हिसाब का सबसे बड़के लादो जो हिसाब का सबसे बड़के लादोर्ट आई है